Shoaib Malik और Sania Mirza की अलैदगी। Shoaib Malik ने तीसरी शादी कर ली। रुके, तीसरी शादी? लेकिन ये तो दूसरी शादी है। अरे नहीं भाई, ये Shoaib Malik की तीसरी शादी है। चले आगे चलते हैं। Shoaib Malik की पहली बीवी भी india से थी, वो भी हैदराबाद से थी। यही नहीं, अब Shoaib Malik ने पाकिस्तानी मॉडल और एक्ट्रेस Sana Javed से शादी की। Sana Javed की ये दूसरी और मलिक साहब की तीसरी शादी। अरे भाई ये चल क्या रहा है, मतलब क्या कहना चाहते हो?
अरे कहना क्या चाहते हो?
चलिए आपकी कंफ्यूजन दूर करते हैं। Pakistani ऑलराउंडर प्लेयर Shoaib Malik भाई, जो पाकिस्तानी सियालकोटी बॉय हैं, जिसने 1999 में कैरियर की शुरुआत की। कैरियर के शुरू में ही जब india का टूर हुआ तो Shoaib Malik को एक लड़की से प्यार हो गया। लेकिन ये दौर इंटरनेट का दौर नहीं था, टेलीफोन का दौर था, खत लिखने का दौर था, ईद कार्ड भेजने, यानी जब हम छोटे होते थे तो ईद कार्ड भेजा करते थे। ये बात है 2002 की। टेलीफोन के जरिए दोनों का राब्ता हुआ। आयशा सिद्दीकी नामी लड़की जिसका ताल्लुक हैदराबाद से है, उसने Shoaib Malik का फोन नंबर ट्रेस किया और दोनों की बातें शुरू हो गई। Shoaib Malik को आयशा सिद्दीकी की आवाज बहुत अच्छी लगी क्योंकि वो पेशे के एतबार से टीचर है। दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। आयशा ने Shoaib Malik को देख रखा था, जबकि Shoaib Malik ने उसको तस्वीर में देखा था जो कि उसने उसको भेजी थी, जो कि उसकी नहीं थी। बकौल शोएब भाई कि वो तस्वीर कोई और थी। जब Shoaib Malik की फैमिली india में लड़की के घर गई तो देखा कि वो लड़की बिल्कुल मुख्तलिफ है, दिखने में इतनी बुरी नहीं थी, माशाल्लाह प्यारी है, लेकिन Shoaib Malik को पसंद नहीं आई। वैसे शक्लें तो सब अल्लाह की बनाई हुई हैं, इंसान का किरदार अच्छा होना चाहिए, शक्लें तो आर्जी चीज हैं। खैर, निकाह पहले से टेलीफोन पर हो चुका था तो बात आगे बढ़ती गई। Shoaib Malik अपने कैरियर में मसरूफ हो गए। फिर जब 2010 में Sania Mirza और Shoaib Malik को आपस में प्यार हुआ, दोनों अपने अपने मुल्क के स्टार थे और दोनों लाइमलाइट में रहना चाहते थे, इसलिए दोनों ने शादी का फैसला किया। india में Sania Mirza को बहुत मुखालफत का सामना भी करना पड़ा, लेकिन इन सब के बावजूद दोनों एक दूसरे के साथ खड़े रहे। 2010 में जब ये शादी होने लगी तो आयशा सिद्दीकी मंजर आम पर आई। उसने हैदराबाद के मुकामी पुलिस स्टेशन में Sania Mirza और Shoaib Malik के खिलाफ कंप्लेंट लॉन्च कर दी और यूं दोनों की शादी रुक गई। Shoaib Malik के दोस्तों ने बीच में पड़कर यह मामला इस तरह रफा दफा करवाया कि मुबैना तौर पर कहा जाता है कि आयशा सिद्दीकी को 15 करोड़ रुपए देकर चुप करवाया और दोनों की तलाक हुई और इसके बाद Shoaib Malik और Sania Mirza की शादी हो गई। खैर, ये शादी हो गई। शादी के बाद फैसला हुआ कि ना तो india में रहना है और ना ही Pakistan में। वैसे तो दुल्हन अपने ससुराल ही आया करती है, लेकिन दोनों ने फैसला किया कि दुबई में रहा जाए। दुबई में दोनों को गोल्डन वीजा मिल गया, यानी दोनों सारी जिंदगी दुबई में रहने के अहल हो गए और यूं दोनों ने दुबई में रहना शुरू कर दिया। इस दौरान Pakistan आने जाने का सिलसिला चलता रहा। Shoaib Malik Pakistan आते रहे और Sania Mirza india जाती रही।
Sania Mirza बहुत कम Pakistan आई। बेटा जिसका नाम izhaan मिर्जा मलिक रखा गया, यानी पहले बेटे का नाम, फिर मां का सरनेम और उसके बाद आखिर में वालिद का सरनेम। इंडियन लड़की, ऊपर से इंडियन स्टार भी, तो जाहिर सी बात है कि उसका रोब और उसका पाव ऊपर रहा। दोनों का ये साथ एक लंबा अरसा चलता रहा। बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि ये शादी ज्यादा अरसा नहीं चलनी, लेकिन ये शादी 14 साल कायम रही। शादी के 8 सालों बाद बेटे की पैदाइश हुई, जिसका नाम izhaan मिर्जा मलिक रखा। 2018 में बेटे की पैदाइश हुई और गालबन 2021 से लेकर आज तक ये खबरें गर्दिश करती रहीं कि सानिया और शोएब में कुछ चल रहा है, शायद दोनों के दरमियान अलहदगी हो चुकी है। लेकिन ये खबरें उस वक्त झूठी साबित हुई जब दोनों ने एक शो का आगाज किया जिसका नाम मिर्जा मलिक शो रखा। और फिर दोनों हर साल अपने बेटे के बर्थडे पर एक साथ तो होते, लेकिन अलहदा अलहदा। इस खबर की ना तो shoaib Malik ने कभी तस्दीक की और ना ही sania Mirza ने कि इन दोनों के दरमियान अलहदगी हो चुकी है। ये सिलसिला चलता रहा, बल्कि यह भी कहा जा रहा है कि दोनों के दरमियान अभी तक तलाक नहीं हुई। sania Mirza की फैमिली का अब कहना है कि सानिया ने खुला दी है। अक्सर दोनों कैमरे के सामने एक दूसरे के खिलाफ बोलते भी नजर आते थे। दोनों के दरमियान नोक झोंक चलती रहती थी। अब गुज़िश्ता रोज shoaib Malik ने अपने ट्विटर अकाउंट से 2 तस्वीर शेयर की, जिसमें कहा कि बेशक अल्लाह पाक ने हर एक को जोड़ों में पैदा किया। सना जावेद तो पाकिस्तानी मॉडल और एक्ट्रेस है, जिसकी umair jaswal से शादी हुई थी, लेकिन दोनों के दरमियान ना बन सकी। शोएब और सना की मुलाकात फहद मुस्तफ़ा के रमजान ट्रांसमिशन शो में हुई। वहीं पर दोनों एक दूसरे के करीब हुए और कहा जाता है कि इसी के बाद सना ने umair jaswal से तलाक ली और अब shoaib Malik से दूसरी शादी की।
शोएब कह रहे थे कि जीतने के मूड में है, लेकिन वो जिताना मुझे ही चाहते।
अच्छा चले भाई देख लेते हैं।
बजाओ, तालियां बजाओ।
भाई अगला गेम जो इस भाई।
लेकिन shoaib Malik की ये तीसरी शादी है। हम शोएब भाई को मुबारकबाद कहना चाहेंगे और साथ लाइटर नोट में ये भी कहेंगे कि शोएब भाई काम चुप के रखो, जिंदगी इंजॉय करें। शरीयत और कानून हमें एक वक्त में 4 शादियों की इजाजत देती है।
बात तो सही है।
अल्लाह पाक आप दोनों को खुश रखे। इसी के साथ साथ sania Mirza जो कभी हमारी भाभी हुआ करती थी, उन्हें भी ऑल the best कहना चाहेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि दोनों ने यह फैसला सोच समझकर किया होगा, क्योंकि इन दोनों के दरमियान एक ताल्लुक जो हमेशा रहेगा वो है izhaan मिर्जा मलिक, जिसने माशाल्लाह अब बड़े होना है और इंशाल्लाह बेहतरीन जिंदगी गुजारनी है। अल्लाह पाक जो करता है बेहतर करता है। शोएब भाई ने यह फैसला यकीनन दुरुस्त समझा होगा और शायद shoaib Malik को इंडियन लड़कियां रास नहीं है, इसी वजह से उन्होंने इस बार पाकिस्तानी लड़की को चूज किया। और अल्लाह करे ये शादी दोनों की आखिरी शादी साबित हो, दोनों भरपूर जिंदगी गुजारे। अगर आपने हमारी ये वीडियो मुकम्मल देख ली है तो इस वीडियो को लाइक भी कर दें और इसको शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और साथ दिए गए बेल ऑप्शन को भी प्रेस करना है। मिलते हैं दोबारा बहुत जल्द, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।